सो, नमस्कार है आप सभी का ppitutorial में। और जैसा कि आप लोगों ने आज थंबनेल देखा, हम लोग बात करने जा रहे हैं आपका online counselling mop-up वाला। सो, यहाँ पे आप लोग देख सकते हो ऑनलाइन एप्लीकेशन फॉर्म में पीएमएम और पीएम दोनों का आ चुका है। अब किस प्रकार से आपको काउंसलिंग करना है और कौन-कौन कर सकता है, सारा इस वीडियो में बात करेंगे। वीडियो को एंड तक देखिएगा। आप खुद घर बैठे हुए अपने मोबाइल से काउंसलिंग कर सकते हैं, ठीक है। कहीं जाने की ज़रूरत नहीं है, ना साइबर कैफे ना कहीं और। तो सबसे पहले मैं आपको एग्जांपल में पीएम का करके दिखाऊंगा, ठीक है। तो पीएम वाले पे क्लिक करना होगा, वेबसाइट खोलना है आपको। आप देख सकते हो वेबसाइट, वेबसाइट का ये नाम है B C C board dot Bihar dot G O V dot in. फिर उसके बाद आपको जाना है सेकंड नंबर पर, पीएम का कर रहा है, पीएमएम का करना है तो फर्स्ट नंबर पर। तो यहाँ पे क्लिक करते हैं, ठीक है। सो क्लिक करते हैं तो एक नया पॉपअप विंडो ओपन होगा, कैंडिडेट एक्टिविटी बोर्ड, जो कि आपको भी दिखेगा। यहाँ फर्स्ट और सेकंड वाला अपना काम का है, पहला वाला पैरामेडिकल का है, दूसरा वाला पैरामेडिकल मैट्रिक टेंथ लेवल वाला है। तो अभी हम लोग आपको करके दिखा रहे हैं पैरामेडिकल का। क्लिक करने पे एक नया विंडो पॉपअप होगा, ठीक। अब यहाँ पे देख सकते हो रजिस्टर्ड कैंडिडेट साइन इन, ठीक है, पैरामेडिकल काउंसलिंग, ठीक है, पैरामेडिकल मैट्रिक रहेगा अगर पीएमएम रहेगा। अब यहाँ roll number, password, security pin, फिर साइन इन बोल रहा है। फिर नीचे न्यू कैंडिडेट Registration है, ठीक है। सो मैं बता दूं, न्यू कैंडिडेट Registration उन विद्यार्थियों के लिए है जो फर्स्ट राउंड सेकंड राउंड छूट गया, जिनका जिनको पता नहीं था, ठीक है, किसी कारणवश नहीं करा पाए, तो आप अभी भी अपना न्यू Registration कैंडिडेट पे क्लिक कर कर अपना फिर से फ्रेश Registration करके I agree पे roll number, candidates name, date of birth, security pin submit करके ओटीपी गिरा के अपना कर सकते हो, ठीक है। तो यहाँ पे मैं आपको जिनका हो रखा है फर्स्ट राउंड सेकंड राउंड उनका दिखा रहा हूँ, ठीक है। सो, आपको क्या करना है, जिनका हो रखा है फर्स्ट राउंड सेकंड राउंड में कोई सीट नहीं मिला, चाहे उनका हो गया है, कोई कॉलेज में एडमिशन ले चुके हैं सेकंड राउंड में फर्स्ट राउंड में, तो उनको ये वाला प्रोसेस करना है, ठीक है। जो नए स्टूडेंट जो एक बार भी नहीं किए हैं अपना अपना काउंसलिंग, तो वो न्यू Registration पे करेंगे। और ये वाला फर्स्ट हो गया, ये वाला सेकंड हो गया। फर्स्ट वाले जो पहले से कर रखे हैं, जो बच्चे जिनको नहीं मिला है या दूसरे कॉलेज में एडमिशन ले रखे हैं, उनके लिए है, ठीक है। तो जैसे कि अभी रोल नंबर एक मैं भर रहा हूँ अपने स्टूडेंट का, रोल नंबर यहाँ जैसे फिल कर रहा हूँ, ठीक है। पासवर्ड भी डाल दे रहा हूँ और नीचे जो सिक्योरिटी पिन है उसको मैं जस्ट फिल कर रहा हूँ। जो ब्लू कलर से सिक्योरिटी पिन लिखा हुआ है बस उसी को एज इट इज़ कैपिटल में है तो कैपिटल, स्मॉल में है तो स्मॉल लिख के कुछ नहीं करना है। अब क्या करना है, साइन इन पे आपको क्लिक करना है, साइन इन पे, ठीक है। और कोई पासवर्ड भूल गए हैं तो भी दिक्कत नहीं, फॉरगॉट पासवर्ड पे जाके आप कर सकते हो, ठीक है। फॉरगॉट पासवर्ड से आप फिर से जनरेट ओटीपी के माध्यम से कर सकते हो। साइन इन ठीक है। जैसे इनका इनवैलिड पासवर्ड बता रहा है, ठीक है, तो हम लोग यहाँ पे इनका फॉरगॉट करके ही देखते हैं, ठीक है। जैसे मैं भूल गया पासवर्ड, पासवर्ड गलत बता रहा है तो ठीक है, तो पासवर्ड गलत बता रहा है, एक सेकेंड, मैंने शायद इनका वो गलत लिख रखा है रोल नंबर, फिर से फिलअप कर दिया जाए। एक बार ओपन होने दीजिए। फिर यहाँ पे तो यहाँ पासवर्ड बनने के बाद हम लोग साइन इन करते हैं। साइन इन करने के बाद वेट करते हैं। अभी भी जैसे इनवैलिड पासवर्ड बता रहा है तो फॉरवर्ड पासवर्ड पे जाके हम लोग फ्रेश पासवर्ड बनाएंगे, ठीक है। Fresh password using and registered email number. फिर से आपको फॉरवर्ड पासवर्ड करने के लिए three two zero zero five five eight five यहाँ पे क्लिक करके फिर अपना जो आपका डेट ऑफ बर्थ है वो डालना होगा, ठीक है। Date of, date of birth डालना होगा, ठीक है। डेट ऑफ बर्थ आपको यहाँ पे देख सकते हो दिया हुआ है नाइन, मैं डाल दे रहा हूँ अपने स्टूडेंट का। उसके बाद हम लोग आगे बढ़ते हैं। इजी प्रोसेस है, कुछ नहीं करना। फॉरवर्ड पासवर्ड कर ही लीजिएगा अगर भूल गए हैं तो, कोई दिक्कत नहीं है। अधिकतर स्टूडेंट भूल गए होंगे, मुझे पता है, मैं भी भूल गया पासवर्ड क्या था इनका, और ये भी भूल गए स्टूडेंट भी। तो यहाँ सबमिट करके हम लोग ओटीपी के माध्यम से अभी नंबर पे एसएमएस जाएगा इनका, ठीक है। अब ओटीपी हम लोग ले लेते हैं इनसे। जैसा कि आप लोग देख सकते हो ओटीपी और मैंने सिक्योरिटी पिन ये नीचे वाला डाल दिया है। अब क्या करना है, आपको करना है कंटिन्यू, ठीक है। तो कंटिन्यू पे क्लिक कीजिए, ठीक है। कंटिन्यू पे क्लिक करने के बाद आपको न्यू पासवर्ड बनाना है, ठीक है। तो मैं जैसा पासवर्ड एक बना दे रहा हूँ। पासवर्ड बनाने के बाद आपको फिर से सिक्योरिटी पिन लिखना होगा जो नीचे दे रखा है, और रीसेट पासवर्ड पे क्लिक कर देना होगा। देख सकते हो यहाँ पे लिखा हुआ रहा password reset successfully, now you can log in, okay. फिर ओके करने के बाद आपको कुछ नहीं करना है, अब जस्ट वही पासवर्ड और आपको डालना है रोल नंबर। तो जैसे मैं अभी रोल नंबर और पासवर्ड डाल के फिर से लॉगिन करता हूँ। तो यहाँ पर थ्री फाइव, सॉरी इनका three two zero zero five eight five और फिर पासवर्ड मैं डाल दूंगा यहाँ पे। उसके बाद सिक्योरिटी पिन डालना है।
पिन डालने के बाद आपको क्या करना है, साइन इन पे क्लिक करना है, ठीक है। साइन इन पे क्लिक करने के बाद लोडिंग लेगा, फिर से एक बार ओटीपी आपके मोबाइल नंबर पे चाहे ईमेल आईडी दोनों पे, अगर मोबाइल नंबर बंद हो गया रिचार्ज नहीं है, ईमेल आईडी पे भी गिरा सकते हो। तो जैसे मोबाइल नंबर पे सो ओटीपी आने के बाद ओटीपी आपको डाल देना है, मैंने ओटीपी डाल दी है। फिर लॉगिन पे क्लिक करना है, ठीक है। लॉगिन पे क्लिक करने के बाद उसके बाद आपको थोड़ा देर वेट करना है, फिर लॉगिन हो जाएगा ये। फिर लॉगिन करने के बाद आपको वेट करना है और जब आपका लॉगिन हो जाएगा तो कुछ इस प्रकार से आपको पूछेगा important instruction, candidate who have allotted through first round second round are keep to remind that before submitting willingness, if you allotted new seat through mop up route then your previous allotted seat will be cancelled automatically। यानी जिनको फर्स्ट राउंड सेकंड राउंड में मिल रखा है सीट, अगर वो भरते हैं और उनको कोई सीट मिल जाता mop-up में तो पुराना वाला कैंसिल होगा, आपको नया वाला में ही एडमिशन लेना पड़ेगा। तो क्या आप पार्टिसिपेट करना चाहते हो, do you want to participate online mop up counselling? तो आपको क्या करना होगा, यस। फिर अपना पासवर्ड डाल देना होगा। पासवर्ड डाल देने के बाद आपको सेव एंड प्रोसीड पे ओके कर देना होगा। फिर उसके बाद आपका यहाँ पे देख सकते हो आ चुका है पूरा, ठीक है। अब यहाँ पे जैसे देख सकते हो choice filling पे न्यू है और चॉइस लॉकिंग पे न्यू वाला साइन आ रहा है। अब आपको choice filling पे जाना है, ठीक है। choice filling पे क्लिक करना है। choice filling में क्लिक करने के बाद थोड़ा सा वेट करना है, विंडो अपना खुलेगा, उसके बाद हम लोग आगे देखेंगे, ठीक है। जैसे अभी log log locking status unlocked दिखा रहा है, राउंड नंबर थ्री चल रहा है ये, ठीक है। इनका पहले से 176 मैंने choice fill कर रखा था, ठीक है, अलॉट नहीं हुआ था इनको रैंक ज़्यादा होने के कारण। तो हम लोग choice filling न्यू पे क्लिक करके फिर से जैसा कि आप देख सकते हो अब हमें choice filling में जाना है, ठीक है। तो choice filling पे हम लोग क्लिक क्लिक करते हैं। फिर उसके बाद एक बार पासवर्ड फिर से मांगा, क्योंकि ओटीपी पासवर्ड बहुत बार मांगा जा रहा है, इरिटेटिंग भी है बट सिक्योरिटी भी इसमें बहुत है। सबमिट करना है आपको पासवर्ड डाल के, ठीक है। सबमिट करने के बाद थोड़ा सा वेट कीजिए। अब देखिए आपको यहाँ पर सब दिखा देगा, ठीक है, जो पहले भरे हुए थे, जो पहले फर्स्ट सेकंड राउंड में किया नहीं मिला है तो आपको सारा कोर्सेज वगैरह दिखा देगा। तो अब कुछ नहीं करना आपको, सिंपली रहने दीजिए वैसे ही। इंस्टीट्यूट टाइप आप देख सकते हो, स्टेट गवर्नमेंट कुछ नहीं अभी बचा हुआ है, नहीं तो कुछ सीट्स बचे हुए रहते हैं तो यहाँ दिखाता, ठीक है। तो आपको कुछ नहीं करना है, जस्ट सेव एंड कंटिन्यू पे क्लिक कर देना है। क्योंकि देखिए अब जो आपका सीट मैट्रिक्स है यहाँ पे वेबसाइट पे, वेबसाइट हम लोग खोलते हैं, ठीक है, वेबसाइट हम लोग यहाँ खोलते हैं और टेंटेटिव सीट मैट्रिक्स देखते हैं इसको डाउनलोड करके। तो यहाँ पे आप देख सकते हो कि जिस जिस कॉलेज में दिखाया आप वहाँ पे भी भर सकते हो, नहीं तो आप प्रेफरेंस अपना चेंज कर सकते हो, ठीक है, नहीं तो एज इट इज़ छोड़ दीजिए, कोई ना कोई कोर्स मिल जाएगा, ठीक है। तो यहाँ पे आप देख सकते हो जो भी कॉलेजेस है उसके अकॉर्डिंग भी आप कर सकते हो, लेकिन मेरे हिसाब से आप सभी कॉलेज आने दीजिए। अगर प्रेफरेंस चेंज करना है तो आपको करना होगा, ठीक है। प्रेफरेंस चेंज करना है तब आप ऊपर नीचे कर सकते हो, नहीं तो एज इट इज़ रहने दीजिए। हम लोग चलते हैं मेन अपना उस पर। सो आ चुके हैं हम लोग online counselling पे। इनका ऐसे ही छोड़ दे रहे हैं क्योंकि पहले से मैंने सारे G N M, A N M और जितने भी अदर कोर्सेज थे सारे सिलेक्ट कर रखे। देख सकते हो आप लोग, diploma in pharmacy, radiology, lab tech, O T assistant, इनका सारा कुछ, एनेस्थीसिया, एक्सरे, सारा बाकी में लास्ट में जो भी कोर्सेज है सब मैंने सिलेक्ट कर रखे। तो कुछ नहीं करना, सेव एंड गो होम, ठीक है। सेव कर दिए यहाँ पे, ठीक है, सेव एंड गो होम। अब चॉइस लॉकिंग करना है। चॉइस लॉकिंग से पहले आप देख सकते हो यहाँ पे दिखा रहा है, सिंपल है वही, कोई ज़्यादा दिमाग नहीं लगाना है। 176 सीट्स है, ये सारे आपके चॉइसेस हैं, ठीक है, ये सारे इनके चॉइसेस हैं जो मैंने टोटल 176 चॉइसेस डाले हैं, ठीक है, जो पहले से थे। तो बस उसमें I agree कर देना, और जो न्यू बच्चे होंगे जो नहीं कर रखे वो आपको शुरू से एक एक करके चॉइस करना होगा। तो I agree पे क्लिक कर दिए, यहाँ पे डाल रहे हैं हम लोग पासवर्ड। पासवर्ड डालने के बाद yes lock, do you want to submit, okay, lock कर दिए। एक बार ओटीपी जाएगा फिर से, ओटीपी 2 से 3 बार जाता ही है, परेशान नहीं होना है, ठीक है। तो ओटीपी जाएगा, जैसे कि आप लोग देख सकते हो मैंने ओटीपी डाल दिया। अब लॉक चॉइसेस पे क्लिक करना है, ठीक है, लॉक चॉइसेस पे क्लिक कर दिए। अब ये लॉक होगा, यानी आपका सारा चॉइसेस लॉक हो जाएगा। अब यहाँ देख सकते हो प्रिंट लॉक चॉइस का ऑप्शन आ गया है। क्या आ गया है? प्रिंट लॉक चॉइस का। तो इस पर क्लिक करेंगे हम लोग, प्रिंट लॉक चॉइस पे। यहाँ पे नीचे जाएंगे, सबसे नीचे, तो डाउनलोड लॉक चॉइस लेटर, और इसको डाउनलोड कर लेना है और इसी का पीडीएफ फिर प्रिंट आउट निकाल लेना है। जब आपका डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन होगा तब आपका काम आएगा, ठीक है। ओपन करेंगे इसको हम लोग यहाँ पे, डाउनलोड अगेन, फिर हम लोग इसको ओपन करेंगे तो यहाँ पे देख सकते हो इनका लॉक कर दिया गया है। तो ये सारे कॉलेजेस इनका लॉक कर दिया मैंने। तो इस प्रकार से आप कर सकते हो, और जो न्यू स्टूडेंट होंगे उनको भी इस प्रकार से करना है, जिनको मिल रखा है कॉलेज उनको भी इस प्रकार से करना है। तो ये था पूरा आपका प्रोसेस। अब कुछ भी दिक्कत आ रही होगी तो कमेंट्स में कीजिएगा। ऐसे तो मैंने सारे पॉइंट्स बता दिए जिससे घर बैठे ही आप अपना काउंसलिंग खुद के फ़ोन से कर सकते हो, ठीक है। तो ये था पूरा आज का काउंसलिंग का प्रक्रिया। और जो भी चैनल से नए हो तो आप हमारे चैनल से जुड़ जाइए ppitutorial पे 2024 की तैयारी के लिए, ठीक है।
नमस्कार, मैं pharmacist Vikas from GPI Patna आप सभी का स्वागत करता हूं Bihar paramedical, पॉलिटेक्निक और आईटीआई के number one quality and trusted channel ppitutorial में। क्या आप भी Bihar paramedical और paramedical मैट्रिक की तैयारी कर रहे हो या करना चाहते हो तो आप हमसे जुड़कर अपनी तैयारी और सपनों को साकार कर सकते हो, वो भी सबसे कम फीस मात्र दो सौ निन्यानवे में फुल पेड कोर्स। जी हाँ, शिक्षा हमारे लिए व्यवहार नहीं है, इसलिए बिहार में सबसे कम फीस है हमारी, पर क्वालिटी में कोई कमी नहीं। हमारे सारे शिक्षक paramedical क्वालिफाइड हैं और इस कोर्स में आपको सातों विषय कराए जाएंगे जो कि आपके एग्जामिनेशंस में आते हैं। Physics, chemistry, Hindi, GK, maths, सारे सब्जेक्ट्स आपको बेसिक से हाई कराए जाएंगे। साथ ही साथ आपको यहाँ पे प्रैक्टिस टेस्ट, मॉक टेस्ट, फिर आपको बुक्स के पीडीएफ और संडे स्पेशल लाइव क्लास जो कि मेरे द्वारा होगा, जिसमें होगी ज्ञान की बात रिगार्डिंग आपके एग्जामिनेशन स्ट्रेटेजी। और अधिक जानकारी के लिए और डेमो लेने के लिए हमारे व्हाट्सएप नंबर पर आप हमें मैसेज कर सकते हो। ऑफर बहुत सीमित समय के लिए उपलब्ध है और जो भी बच्चे निःशुल्क पढ़ना चाहते हैं तो हमारे ppitutorial के यूट्यूब चैनल से जुड़कर डेली लाइव क्लासेस कर सकते हैं जो कि छह बजे चलती हैं। उसके लिए आप हमारे चैनल से जुड़ जाइए और जो भी बच्चे इंटरेस्टेड हैं पेड कोर्स लेने के लिए तो नीचे दिए गए व्हाट्सएप नंबर पर हमें मैसेज कीजिए। धन्यवाद।